नमस्कार। जय माता जी दोस्तों, मैं दिनेश भाई जोशी आपका अपने यूट्यूब चैनल पर स्वागत करता हूँ और आशा करता हूँ कि आप सकुशल होंगे और स्वस्थ होंगे। दोस्तों, अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो बेल आइकॉन की घंटी को दबा दे और सब्सक्राइबर बटन को भी दबा दे, जिससे कि आने वाले टाइम में आपको ज्योतिष से संबंधित नए नए वीडियो मिलते रहेंगे। और हो सकता है कि हमारी इस वीडियो से या हमारे कोई वीडियो से आपकी ज्योतिष से संबंधित कोई समस्या है तो उसका समाधान निकल आए, उसका हल निकल आए। आज मैं एक ऐसे आर्टिकल पे बात करूँगा कि वो वो विषय हर दूसरे घर की कहानी बन गया है। आज की भागदौड़ भरी ज़िंदगी में तकलीफ़ें पड़ रही है, परेशानियाँ बढ़ रही है, या यूँ कहा जाए आज की भागदौड़ की ज़िंदगी में दाम्पत्य जीवन को बचाने के लिए एक चुनौती का सामना करना पड़ता है। हज़ारों प्रकार के <clears throat> कंप्रोमाइज़ करने पड़ते हैं, सेक्रीफाइस करने पड़ते हैं। आज का जो मेरा आर्टिकल है <clears throat> कि रूठी हुई पत्नी को मायके से कैसे लेके आए। <clears throat> वैसे देखा जाए तो आज के वर्तमान दौर में शादीशुदा ज़िंदगी में सामान्य सी नोकझोंक हर पति पत्नी के बीच में होती है, छोटी मोटी झगड़े होते रहते हैं। तो वो एक दैनिक क्रिया है, दैनिक दिनचर्या है, हर पति पत्नी के बीच में होता है, वो चलता रहता है। तो उससे एक दो दिन बाद में solution भी आ जाता है, वापस पहले जैसे प्रेम भी हो जाता है। लेकिन कई बार ऐसी चीज़ होता है कि पति पत्नी के बीच में तीखी नोकझोंक हो जाती है, बहस हो जाती है और बात इतनी पहुँच जाती है, एक पत्नी रूठ के मायके चली जाती है और वहाँ से फिर वो कई बार तो ऐसे केस बनते हैं कि वहाँ से तलाक तक की नौबत आ जाती है। एक दूसरे के साथ रहने के बाद में भी ये चक्कर हो जाता है और वो तलाक की बात आ जाती है। तो तलाक को हम कैसे रोकें और रूठी पत्नी को कैसे वापस घर लाए, उसके लिए मैं बताऊंगा आज का ये वीडियो और ये आर्टिकल भी आपको समझाऊंगा। क्योंकि जब पत्नी ऐसी चीज़ करती है, वो रूठ के मायके चली जाती है, वहाँ जाने के बाद उसके मस्तिष्क में, दिमाग में हज़ारों प्रकार के विचार आते हैं। तो कई बार बात तलाक की आ जाती है, पत्नी घर पे आती नहीं है, तो उससे पति बेचारा परेशान होता है, उनकी दिनचर्या बिगड़ती है, उनका जीवन स्तर बिगड़ता है, लाइफ स्टाइल बिगड़ती है, परेशानी में गिरता है, मानसिक उसको त्रास होता है, वो समझ नहीं पाता करना क्या है। वो अपने हर प्रकार के हथकंडे अपनाता है, समाज से, परिवार से, हर प्रकार से पत्नी को बुलाने की कोशिश करता है और अपनी गृहस्थ रूपी गाड़ी को चलाने की कोशिश करता है। <clears throat> कुछ लोग उसमें सफल हो जाते हैं और कुछ नहीं हो पाते। तो आज मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप रूठी हुई पत्नी को मायके से वापस घर ला सकते हैं और अपने डूबते हुए गृहस्थ जीवन को, पारिवारिक जीवन को बचा सकते हैं। तो उसके लिए क्या करना है <clears throat> मित्रों, आपको एक फ़ोटो लानी है, पति पत्नी की दोनों की संयुक्त फ़ोटो होनी चाहिए और मगध लाना है, जो मगध मिलता है हर जगह, उसको लाके मगध को आपको भून देना है, गरम कर लेना है धीमी आंच में। फिर आपको एक लाल कलर का कपड़ा लाना है, उस कपड़े में वो भुने हुए मगज रख देने हैं, पति पत्नी की फ़ोटो रख देनी है और उसमें पति पत्नी का नाम एक लाल कलर के पेपर पे लिख के अंदर डाल देना है और पेपर को मोड़ी जो बोलते हैं नाड़ा छेड़ी गुजरात में और हिंदी में बोलते हैं कलवा, उससे बांध देना है। फिर उसको आपको क्या करना है, पति के सर पे सात बार घुमाना है और रात को सोते समय तकिए के नीचे ये सामग्री रख के सो जाना है। सुबह उठकर नहा धोकर कुलदेवी को याद करके, आपके देवी देवता को याद करके आपको वो सामग्री ले जाके जिस दिशा में पत्नी का घर है उस दिशा में मुंह करके आपको नदी में प्रवाहित कर देना है और थोड़ा सा जल हाथ में लेके प्रार्थना करनी है और वो जल छोड़ देना है कि पत्नी शीघ्र घर आए और उनका जो डूबता ग्रह संसार है वो बच जाए। ये प्रयोग करने से चौबीस घंटे के अंदर अंदर लोगों को रिजल्ट मिला है और पत्नी घर आई है। तो आप भी ये श्रद्धा के साथ कर सकते हैं, विश्वास के साथ कर सकते हैं, जिससे आपकी रूठी हुई पत्नी घर आएगी और आपका डूबता हुआ जीवन बच जाएगा। आप ये प्रयोग कर सकते हैं। अगर आपको करने के बाद आपको लगता है कि ये प्रयोग आपसे नहीं हो पा रहा है, मंत्रों में त्रुटि हो सकती है या साधना बरोबर अच्छे से नहीं हो पाएगी, तो उसके लिए फिर आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। तो हम आपके लिए साधना करवा देंगे और आपके डूबते जीवन को बचा देंगे। इसके अलावा मित्रों, अगर आपके जीवन में कोई समस्या है जिसका आप समाधान चाहते हो, निकाल चाहते हो, उस कष्ट से मुक्ति पाना चाहते हो और आपको रास्ता नहीं मिल पा रहा है, <clears throat> तो उसके लिए आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। आप सभी मित्रों की समस्या का निकाल किया जाएगा, समाधान किया जाएगा, जिससे कि आपका जीवन आनंद मंगलमय हो और आप सकुशल रहे। इसी के साथ मैं दिनेश भाई जोशी अब आपसे विदा लूँगा। हर हर महादेव।